जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Vadodara Municipal Corporation भर्ती 2020 के बारे में, जो कि रिसेंटली जारी की गई है और ये भर्ती भी आपकी कोविड 19 यानी कि कोरोना वायरस के चलते जारी की गई है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में कंप्लीट जानकारी ऑफिशियल वे में देने वाला हूँ। पर दोस्तों इसके पहले जो आपका इस वीडियो का जीके का क्वेश्चन है वो देख लेते हैं, इसके बाद बात करते हैं इस भर्ती के बारे में। तो आपका सवाल है, पश्चिम बंगाल में फर्शों पर चित्रकारी का कौन सा रूप प्रसिद्ध है? तो आपके ऑप्शन है option A Aipana, option B Kolhab, option C rangoli और ऑप्शन डी अल्पना। तो जो भी आपको लगता है राइट आंसर है वो आपको कमेंट के माध्यम से बताना है और साथ ही आपको वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। अब चलिए दोस्तों बात करते हैं इस भर्ती के बारे में। तो यहाँ पर आप थोड़ा शॉर्ट में देख लीजिए, फिर मैं आपको प्रत्येक जानकारी इसके Official Notification से कंफर्म कराऊंगा। तो नेम ऑफ the organisation आप लोग यहाँ पर देख चुके हो, Vadodara Municipal Corporation, जिसको शॉर्ट फॉर्म के अंदर VMC भी बोलते हैं। जॉब टाइप आपकी स्टेट गवर्नमेंट है और किन पद पर यह भर्ती निकाली है वो है आपके field worker and public health worker. Total vacancy दोनों पदों को मिलाकर के 577 है और जॉब लोकेशन आपकी वडोदरा गुजरात रहने वाली है। अब यहाँ पर आपके मन में डाउट है कि क्या इसमें अदर स्टेट के लोग भी आवेदन कर सकते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि इसमें अदर स्टेट के लोग आवेदन कर पाएंगे अगर उनको गुजराती लैंग्वेज लिखनी, पढ़नी और बोलनी आती है। Last date to submit application form ये आपकी 31 मई 2020 है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक अर्जेंट भर्ती है, इस वजह से इसमें आपको काफ़ी कम समय दिया है आवेदन करने के लिए। ऑफिशियल वेबसाइट आपकी V M C dot G O V dot in है। अब चलिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं। तो यहाँ पर जो आप वीडियो में देख पा रहे हो ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है और आप यहाँ पर देख सकते हो करंट वैकेंसी में दोनों पोस्ट ऐड है, इनका नोटिफिकेशन यहाँ पर एक एक करके दिया है। साथ ही अप्लाई ऑनलाइन के माध्यम से आप इसमें आवेदन कर पाओगे। तो चलिए हम यहाँ से फील्ड वर्कर की पोस्ट का Official Notification ओपन करते हैं। ये आपका Official Notification है, आप यहाँ पर दोनों पोस्ट के नाम और वैकेंसी डिटेल चेक कर सकते हो। इसमें आपको नीचे आकर के किस पोस्ट के लिए कितने पद और उस पर आवेदन करने के लिए कितनी क्वालिफिकेशन आपसे मांगी है वो आप यहाँ पर देखोगे। साथ ही जो वैकेंसी निकाली है वो किस कैटेगरी के लिए कितनी है वो आप यहाँ पर देख सकते हो। जैसे कि इस पोस्ट पर आवेदन करने के लिए आपसे 8वीं पास की योग्यता मांगी है और जो अन्य कंडीशन है वो भी आप यहाँ पर चेक कर पा रहे हो। सैलरी आपको क्या दी जाएगी वो भी आप यहाँ पर देख सकते हो और आपकी आयु सीमा कितनी होनी चाहिए वो भी यहाँ पर आपकी दी जा रही है। जैसे कि यहाँ पर 18 से आपकी उम्र होनी चाहिए 45 साल, यानी कि इस बीच अगर आपकी उम्र है तो आप इसमें बिल्कुल आवेदन कर सकते हो। और यहाँ पर आपको थोड़ा और डिटेल्ड में जानकारी जानने को मिल जाएगी। अगर दोस्तों सिलेक्शन की बात करें तो इसमें आपका सिलेक्शन मेरिट के आधार पर किया जाएगा और फिर उसके बाद आपको कॉल के माध्यम से इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा या फिर आपका टेलीफोन पर इंटरव्यू होगा। ये आपको तब क्लियर होगा जब आप शॉर्टलिस्ट हो जाते हो कि आपका किस वे में इंटरव्यू होने वाला है। अब दूसरा नोटिफिकेशन आपका पब्लिक हेल्थ वर्कर की पोस्ट का, इसमें आप यहाँ पर इसकी डिटेल्ड में जानकारी देख सकते हो कि कितने पद है, किस कैटेगरी के लिए आ, कितनी वैकेंसी दी गई है, आवेदन करने के लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है, सैलरी आपको क्या दी जाएगी, एज लिमिट आपकी क्या होनी चाहिए, ये सब जानकारी आपको यहाँ पर रीड करने को या फिर देखने को मिल जाएगी। अब बात करें कि आप लोग इसमें कैसे अप्लाई कर पाओगे, तो यहाँ पर दोस्तों आपको अप्लाई ऑनलाइन का लिंक दिया है। जैसे आप यहाँ पर आकर के, जिसका लिंक आपको मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करोगे तो इसके ऊपर क्लिक करने के बाद डायरेक्टली आपके सामने ये फॉर्म आ जाएगा, जिसमें कि आपको कुछ अपनी महत्वपूर्ण जानकारी भरनी है और सिंपली आपको ये सब भरनी होगी। आपका फर्स्ट नेम यहाँ पर आपको डालना है, हस्बैंड या फादर नेम यहाँ पर आपको डालना है, सर नेम यहाँ पर आपको अपना लिखना है, आपकी माताजी का नाम, जेंडर, मैरिटल स्टेटस आपका क्या हो यहाँ पर आपको चूज करना होगा, कास्ट आपको यहाँ से अपनी सिलेक्ट करनी है, कास्ट सर्टिफिकेट इश्यू स्टेट कौन सी है वो यहाँ पर आपको चूज करनी होगी और डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर अपनी डाल देनी है। फिर यहाँ पर आपको अपनी कॉन्टैक्ट एड्रेस की जानकारी देनी होगी। इस तरफ आपको कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस यानी कि आपका प्रेजेंट एड्रेस और दूसरी तरफ आपको अपना परमानेंट एड्रेस भरना है। फिर अदर डिटेल के अंदर यहाँ पर है if person with disability, क्या आप विकलांग हो अगर हो तो यहाँ पर यस करना है, नहीं तो आपको नो रहने देना है। फिर इसके बाद आपको अपनी आइडेंटिटी प्रूफ चूज करना होगा, जो कि यहाँ पर आधार है, आपको अपना आधार नंबर यहाँ पर फिर बाद में डालना भी होगा। Are you residence in Vadodara city, क्या आप वडोदरा सिटी के निवासी है, अगर है तो यस कर दीजिए, नहीं तो आपको नो करना होगा और यस करने पर आपको यहाँ पर नॉर्थ भी चुनना होगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की जानकारी अब यहाँ पर आपको भरनी होगी। यहाँ पर आपको क्योंकि इसमें आवेदन करने के लिए 8वीं पास की योग्यता मांगी है तो आपको यहाँ पर डिग्री स्ट्रीम में अपने सब्जेक्ट लिख देने हैं, किस बोर्ड से किए वो आपको लिखना है, स्टेट यहाँ पर आपको चूज कर लेनी है, आपकी कितनी परसेंटेज या फिर ग्रेड थी वो आपको सिलेक्ट करना है, क्लास आपकी क्या थी वो आपको चूज करना है और किस ईयर के अंदर आपने पास कर ली थी अपनी 8वीं वो आपको भर देना है। एक्सपीरियंस अगर आपके पास है और उसकी आप जानकारी देना चाहते हो तो आप यहाँ पर यस करके इसकी जानकारी भर सकते हो। फिर लैंग्वेज आपको कौन कौन सी आती है वो आपको यहाँ पर चूज करनी है। जैसे कि अगर आपको इंग्लिश आती है तो आपको इंग्लिश रीड करनी आती है तो उसके ऊपर टिक कीजिए, लिखनी आती है तो इसके ऊपर और बोलनी आती है तो इसके ऊपर। तो इसी प्रकार से बाकी की लैंग्वेज पर भी आपको सेम तरीके से चूज कर लेना है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपको अपना फोटोग्राफ चूज करके अपलोड करना है, जिसका साइज 50 के बी से कम ही रहना चाहिए। और फिर यहाँ पर आपको इसके ऊपर राइट क्लिक करके सभी डिटेल्स को एक बार अच्छे से चेक करने के बाद सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से आप दोस्तों सिंपल वे में Vadodara Municipal Corporation इस भर्ती 2020 का फॉर्म भर पाओगे। तो दोस्तों ये थी आपकी Vadodara Municipal Corporation भर्ती 2020 के बारे में पूरी जानकारी। I hope ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanDev Host को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।